बुद मुनिक शुडेंट आज हम क्लास 5 की एक्ससाइज 5.2 देखेगे लास वीडियो में हमने एक्ससाइज 5.1 डिसकेस की थी जिसमें हमने फैक्टर्स के बारे में पढ़ाता और आई होप आपको अच्छे से समझ आदे होंगे और आपने घर पर प्रेक्टिस की की होगी त जो आप करा दे जाता है स्कूल में आप उसकी घर पर प्रेक्टिस कीया कीजिए खुद से कलास से जभी आप बक्षे से उस समय में आई होप आज हो जाएगा कर लास्ट वीडियो में हमने LCM और फैक्टर्स के बारे में पढ़ा था और इस चैप्टर में पढ़ेंगे कॉम आपको पुग पढ़ा हुआ हो आपको की बुक पढ़ेंगे लिए तो आप दे तो आप एजली उसमें से प्रेक्टिस कर देते हैं अब ऐसा नहीं कि जो मैंने करा दी है उसको भी आपको दुवारा कुद से और अगर कोई डौट आता है तो आपको नोट बीडियो के तुर तो नोट किया उसमें देखकर आप अपनी डाउट को जोगी प्रॉब्लम आती है उसको सॉल्व कर सकते हैं ठीक है उचहप्टर देखते हैं 5.2 पहला कोशन के लाएक स्कतून कोशन कोशन नान आपको बेसके लाएं भॉषम के लूषप जाएं की सिस्टी अलापकल लाएं कि अनुब्लम हुआ है। सब्सक्राइब करें दूसरा बन की टेबल में सारे नंबर आते हैं और दूसरा फुद की टेबल में तो आए दी आएगा अब नाइन गाए तो वन होगा एक तो थी होगा और एक नाइन होगा तो की टेबल में आता है, अबृत की टेबल में बहता है, दोह दूसरा और दूसरा बता है जाए वकशीं की टेबल में हम रहुक्राइवा एक फुद की टेबल इसकी एक पी लिवर सब्सक्राइब सब्सक्राइब इस पर अधिक से पर पर इंटिवन 21 में और फिर आता 63 में ठीक है अब यह फेक्टर हो गए इन नम्रों के ठीक है आगे रहते हैं कोश्चन नम्बर 2 कोश्चन नम्र 2 में कहता है कि find out the common factor of given number यानि common factor यान पहले तो फेक्टर निकाल ले हैं उसके बाद common factor बताने हैं जैसे पहला है 8 and 12 so number eight and 12 तो फेल है आप eight के फेक्टर देखेंगे eight के फेक्टर क्या होते है मिलाइ दूरारे पारहरा धिरए पारम्सक्पर दट्रक्र ऐल लति नampa जानेजनने मातिमें जाने सीकेंटिए यह कोवार में में एक भीर में डिल्येज डेंगे हैं 10 के 1, 2, 5 or 10, जिनी, 1 की टेबल में आएगा 2 में भी आएगा 5 में भी आएगा, 20 के यह गा हम तेकें 1 में भी आता है, 2 में भी आता है, 4 में भी आता है 5 में भी आता है और उसके बार 10 में भी आथा ऐसी आगे 7 and 16 लार्च दरों बागिस का जो बचा हो वो कुछ करें गया 7 के फेटर होंगे सिर्फ 1 और 7 इस इस प्राइब में परें क्योंकि 16 के होंगे 1, 2, 4, 8 और 16 CF निका लेंगे जिक्त आएगा 1, बनी आएगा सब ऐसी आपको 18 और 32 के निकाल ला है वो आप खुद निकालेंगे आप देखिए कोशन अपर कि आपको 18 ऑसड़ में विक्त देखिए कोशन निकाना खर्विम् और ददेगे से जाता है से जाता है सब्सक्राइब करते हैं अब देखते हैं कि अब देखते हैं कि टेबल से सेवन ताइम में सेवन तुझा 14 फिर सेवन जागा सेवन की टेबल से क्योंकि प्राइग नमबर है बंटाइम हो गया तो 21 की जो फेक्टर आएं वो आएं 3 2 7 और 28 की जो फेक्टर आएं वो आएं 2 तो मुल्लिप्लाइब एंटी ब्लाइब सेवन कैसे प्राइब एंटी नमबर क्या रहा है एक तो आरा जो सेवन इसमें वे आ रहा है तो अकर से फिर से बुझा जाएगा सेवन कि टेबल में 21 और 28 दोनों नमबर आते हैं ठीक है यह होगा कोशन नमबर 3 अब देखनें कोशन कोशन नमबर 3 अकर 12 अब देखनें है कोशन नमबर 4 नमबर क्यां अब सब्सक्रिवस, क्यों डिखनें कि गस्त्राइब 15-75 और 25 को बाते हैं प्रिवंटीफाइब नंबर है तो 75 वी ग्राइब से नहीं जाता है, तो 25 वी पाइब से जाएगा तो यह आते हैं 3 x 5 x 5 35 x 15 15 15 17 अब इसमें क्या रहा है तो यह 5 दोनों आ रहे हैं 3 इसमें भी आ रहा है इसमें भी आ रहा है बट यह अलग लगे ऐसे अजो निकलेंगे हम एक तो आएगा 3 वक्ट बर्क ब्लैब आए दूसर आएगा 5 35 पे कितना हो गया 15 45 & 75 पे नमबर क्या है ऐसी अब 15 portion पर 5 देखेंगे सब में ऐसी करना है find out the common factor 12, 18 & 24 यह आपको 3 नमबर कर दिया 12, 18 & 24 पर 12 का देख लेते हैं 2 से जाएगा 6 टाइम में 2 3 जा 6 & 3 से 1 टाइम 18 देखेंगे 2 9 जा 18 3 3 जा 9 और यह 24 देखेंगे 2 12 जा 24 2 6 जा 12 2 3 जा 6 & 3 जा 3 12 के फेक्ट राए 2 मुलिप्लावर 2 मुलिप्लावर 3 18 के फेक्ट राए 2 मुलिप्लावर 3 मुलिप्लावर 3 24 का है 2 मुलिप्लावर 2 2 मुलिप्लावर 2 2 मुलिप्लावर 3 अब दोनों में common क्या रहा है तीनों में सुरी फिर आपके 3 भी आ रहा है बाकी नहीं आ रहा है जुसका मुलिप्लावर 2 ठीक है 29 जा 27 33 जा 9 और ये 3 मुलिप्लावर 3 36 नहीं 2 की टेबल से जाएगा 18 बार में 2 से 9 बार में और ये 3 से 9 3 बार में और ये बार अब रिप्टिंगे फेक्टर जा लिखेंगे हम तो लिखेंगे 3 multiply by 5 27 की लिखेंगे 3 multiply by 3 multiply by 3 36 की लिखेंगे 2 multiply by 2 multiply by 3 multiply by 3 जैसे अब निका लेंगे तीनों क्या रहा दिखे एक ते 3 आ रहा और कुछ नहीं आ रहा 5 बिखेंगे 3 ही आएगा ठीक है आगे है कोशन नमबर 7 कोशन नमबर 7 कोशन नमबर 7 कहता है 2 mil containers filled with 20L and 30L mil spectre इसमें 20L ये दूसरे में 30L आता है What will be the greatest measurement of a container that can measure 2 mil को बोद container exactly तो इसमें आप से पूछ रहा है कि इनकी greatest measurement क्या होगी container की कि जब आप इसको measure करते हैं तो दोनों की exactly measurement आए तो आप पैसबते हैं कि अभी इसमें आपको क्या निकालना है SEO इसमें आपको S से भी कालना है किसका निकालना है इधर 2 15 जा 30 3 5 जा 15 और 5 जा 5 20 की जो factor आएं वह है 2 multiplier 5 30 क्या है 2 multiplier 3 multiplier 5 से आप निकालना है एक तौरा आपका दूसरा आपका 5 तो इसमें आपको 10 L तो greatest measurement के आपको 10 L ठीक है तो यह था आपको पॉर्शन 7 बिल्कुल easiest chapter था मैंने बहुत है से आपको आपको स्लेवर्स में इतने hard option दिये नहीं तो बिल्कुल easy था और चप्टर आपका complete हो चुगा है 5 chapter complete हो चुगा है नेक्स वीडियो में आपको चप्टर मसी देखें जो इस सिंगल चप्टर है और काभी चोटा चप्टर हो भी साथ एक ही वीडियो में complete होगा आपके पास आईगी में इसकी वीडियो अब नेक्स अरवन दभागले 3 days आपको साइंस की वीडियो देखने को मिलेगी ठीक है तो आज की वीडियो में इतना ही और बग के हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब भी आएगी मंडे को ठीक है इसके next chapter 6 के साथ, ठीक है, तो वेक्टिस करते रिजे साथ में, thank you.